आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रजब स्पेशल मीठी कूड़े की टिक्कियों की रेसिपी। आप हर साल ये टिक्कियाँ बनाते होंगे, लेकिन कई बार क्या होता है कुछ छोटी-छोटी मिस्टेक्स हो जाती है जिससे ये फट जाती है फ्राई करते टाइम और काफ़ी ज़्यादा घी को एब्जॉर्ब कर लेती हैं। आज मैं एकदम सिंपल तरीके से आपको बनाना बताऊंगी जिससे ये बहुत ज़्यादा परफेक्ट बनेगी। जैसे बिस्किट्स रहते हैं बहुत ज़्यादा खस्ता, बिल्कुल वैसी ही खस्ता आपकी ये टिकिया भी बनेंगी और आप इसे आराम से रख सकते हैं बारह से पंद्रह दिन तक। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, ना ही कड़क पड़ेंगी, एकदम खस्ता ही रहेंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, meethi tikiya बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें डो लगाना लगाने के लिए यहाँ पे हमने लिया है एक कप जितना मैदा। आप चाहें तो यहाँ पे मैदा और गेहूं का आटा दोनों ले सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें सूजी डाल देंगे चार चम्मच और अब हम इसमें डाल देंगे दो बड़ा चम्मच desiccated coconut यानी कि नारियल का बुरादा। साथ में हम इसमें तिली डाल देंगे। तो ये जो तिली फ्रेश अभी मिल रही है मार्केट में, मैंने वो यूज़ की है। अच्छे से सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम बढ़िया से हमने इसे मिक्स कर लिया है। तिली से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम इसमें डाल देंगे लास्ट में एक चम्मच जितना घी। बस हमें मोयन में इतना ही घी डालना है। साथ में हम पिसी हुई चीनी डाल देंगे आधा कप। आधा कप चीनी हमने अभी बचा के रखी है, इसे हम दूध में मिक्स करेंगे, इसके बाद डो लगाएंगे। इसीलिए सारी चीनी मैंने यहाँ पे ऐड नहीं की, क्योंकि क्या होता है जब हम सारी चीनी इसी में मिक्स कर लेते हैं, फिर जब हम टिकिया को अच्छे से फ्राई करेंगे फिर वो जलेगी, क्योंकि चीनी बहुत जल्दी जलने लगती है। इसीलिए हम जब इसका डो लगाते हैं तो वो अंदर तक अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाती है चीनी और टिकिया अच्छे से फ्राई होगी, जलेंगी बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पे दूध के साथ हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये तो चीनी का पाउडर है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है मिक्स करने में। अगर आप साबुत चीनी यानी कि जैसे नॉर्मल चीनी रहती है वैसी यूज़ करें तो आपको हल्के गुनगुने दूध में करना है, जिससे कि काफ़ी जल्दी जो है घुल जाएगी। तो यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स, हमने जो दूध है उसके साथ चीनी को अच्छे से मेल्ट कर लिया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं और यहाँ पे khoya डाल देंगे दो चम्मच। khoya डालने से जो हमारी टिकियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा खस्ता बनेंगी, एकदम परतदार, और ये ज़्यादा हार्ड भी नहीं होती हैं। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स किया। अब हम इसका डो लगाएंगे। डो लगाने के लिए जो हमने चीनी और दूध का मिक्स रखा है उसे हम थोड़ा-थोड़ा करके चम्मच से डालते जाते हैं। सारा आपको दूध जो है वो साथ में नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएं और इसे अच्छे से मिलाते जाएं, वरना जो क्वांटिटी है वो ज़्यादा हो जाएगी। मैदे में काफ़ी कम दूध लगता है और ये इसमें तो चीनी भी ऐड है तो ये बहुत ही कम लगेगा और इसका एकदम परफेक्ट हमारा डो लग जाएगा। तो यहाँ पे मैं केवल चम्मच से ही आपको डाल के दिखा रही हूँ, ऐसे डायरेक्टली बिल्कुल नहीं डालना है। अब इसे हम अच्छे से मिलाते जाएंगे और हल्के हाथ से इसे हम बांधते जाएंगे। और जो डो है वो हमें एकदम चिकना लगाना है, बिल्कुल भी सख्त डो नहीं लगाना है। तो इसे इस तरीके से हम हल्के हाथ से मिक्स करते जाएंगे और इसका डो लगा के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम परफेक्ट यहाँ पे अब और देख सकते हैं ड्राई नहीं लग रहा है, एकदम परफेक्ट है हमारा डो। इसे चिकना कर लेते हैं और ये जो डो है वो लग के एकदम तैयार है। जो meethi tikiya का डो है वो उसे हमें रखना नहीं है सेट होने को, क्योंकि इसमें चीनी है, वरना चीनी जो है वो मेल्ट होने लगेगी, इसीलिए, और डो काफ़ी ज़्यादा गीला हो जाएगा, इसीलिए तुरंत ही इसकी हमें टिकिया बनाना स्टार्ट करनी है। तो यहाँ पे मैंने एक दो पार्ट्स डिवाइड कर दिए, एक पार्ट की मैं आपको टिकिया बना के दिखाती हूँ। ये देखिए, इसे इस तरीके से रखेंगे। सूखा मैदा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, हमने डो बहुत अच्छे से लगाया है। तो सिंपल इसे हम बेलते जाएंगे, ये ना ही चिपकता है और ना ही फटता है। तो इसे एकदम हल्के हाथ से बेलते जाएंगे। आपको थिकनेस बिल्कुल मीडियम रखनी है, जैसे हम मटरी वगैरह की रखते हैं ना थिकनेस, बिल्कुल वैसी ही। और यहाँ पे इसे हमने बेल लिया। अब हम एक ग्लास की हेल्प से इसे कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से, तो इसे ऐसे कट कर लें। और अब जो डो है एक्स्ट्रा वो हम निकाल लेंगे। इसे हम दोबारा भी यूज़ कर सकते हैं, दोबारा इसे हम बेल लेंगे और बाद में जो हमारी meethi tikiya है वो कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम परफेक्ट थिकनेस है। इसे थोड़ा सा हम इस तरीके से एकदम परफेक्ट शेप दे देते हैं। और अब चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस में। फ्राई करने के लिए ऑयल हमारा गर्म है, एक हम बॉल डाल के चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए बॉल धीरे धीरे ऊपर आ रहा है, यानी कि ऑयल हमारा परफेक्ट है। अब हम ये meethi tikiya इसमें डाल देते हैं, ये देखिए इस तरह से। तो जितनी आप एक बार में हैंडल कर पाए उतनी ही डालें, ज़्यादा आपको नहीं डालना है। और पहले आपको टच नहीं करना है, पहले इन्हें आपको अच्छे से सिकने देना है। जब ये नीचे से सिक जाएंगी तब हम इन्हें इस तरीके से पलटना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखना है, मीडियम फ्लेम पर ही हम इन्हें सेकेंगे। आप अगर पतली तले की कढ़ाई यूज़ कर रहे हैं तो आपको फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। और ये देखिए एकदम परफेक्ट जो है इसमें गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है, देख सकते हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे, इससे ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें देखा आपने इन्हें बनाना कितना ज़्यादा आसान है, ना ही एक भी हमारी टिकिया फटी है और ना ही टूटी है, देख सकते हैं एकदम परफेक्ट है। तो अब मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। जब ये ठंडी हो जाएगी तब हम इसे किसी भी बर्तन में इस तरीके से स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसमें ये आपको निकाल के दिखा रही हूँ। ये देखिए आप कितनी परफेक्ट बनी है, देखने में भी बढ़िया लग रही है और खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं, एकदम खास्ता बिस्किट्स जैसी। अब मैं आपको तोड़ के भी इनका टेक्सचर दिखा देती हूँ। और ये देखिए आप तोड़ने से ही आपको लग रहा होगा कितनी ज़्यादा खस्ता बनी है, थोड़ा ही हमने मोड़ा एकदम ही टूट गई, एकदम खस्ता। तो मेरे तरीके से आप एक बार ये meethi tikiya बना के जरूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएंगी। और अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए गुड बाय।